फिलिस्तीनियों के लिए एक बहुत बड़ी राहत की खबर आखिर आ ही गई है और नेतन्याहू को अब तक का सबसे बड़ा झटका लगा है, जब पीर को यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल ने इज़राइल को आड़े हाथों लिया और फौरन सीज फायर लागू करने वाली तजवीज को पास कर दिया है। इज़राइल कभी सोच भी नहीं सकता था उसके खिलाफ इस तजवीज को पास कर दिया जाएगा।
नेतन्याहू को इस बात पर पूरा घमंड था कि gaza में फौरन सीज फायर की तजवीज़ का ड्राफ्ट उसके खिलाफ पास नहीं हो सकता है, क्योंकि उसका जिगरी दोस्त अमेरिका वीटो का इस्तेमाल करके उस ड्राफ्ट को फेल कर देगा, जैसा कि उसने पिछली तीन बार किया है। इज़राइल कभी सपने में भी नहीं सोच सकता था कि अमेरिका उसके साथ इतनी बड़ी धोखेबाजी कर सकता है। अमेरिका ने यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में वोट ना करके इस ड्राफ्ट को इज़राइल के खिलाफ पास करने की मंजूरी दे दी है। इस पर नेतन्याहू बाइडेन पर इस कदर भड़क गए हैं कि उन्होंने अपने डेलीगेशन के अमेरिका दौरे को रद्द करवा दिया है और अमेरिका के खिलाफ बयान देकर अपने गुस्से का इजहार भी किया है। इजरायली पीएम ने कहा, आज जब अल्जीरिया और दूसरे देश मिलकर तजवीज़ लाए हैं तो रूस और चीन भी उनके साथ हो गए, जबकि इस तजवीज़ में सिर्फ सीज फायर की बात कही गई है, कैदियों की रिहाई से मुतालिक कोई बात नहीं है। ऐसे में यूएस को वीटो का इस्तेमाल करना चाहिए था। अफसोस की बात है कि यूएस ने अपनी पॉलिसी को छोड़ वोटिंग से किनारा कर लिया है। इज़राइल चाहता था कि अमेरिका इस तजवीज़ पर वीटो करे। इज़राइल के पीएम नेतन्याहू ने कहा है कि अमेरिका ने आज अपने उसूलों से समझौता कर लिया। कुछ दिन पहले ही unsc में अमेरिका ने सीज फायर पर एक तजवीज़ की हिमायत की थी, जिसमें जंगबंदी के लिए कैदियों की रिहाई की बात की गई थी, लेकिन रूस और चीन ने मिलकर उस तजवीज़ को वीटो कर दिया था। इज़राइल का कहना है कि वीटो का इस्तेमाल न करके अमेरिका unsc में शुरू से चले आ रहे अपने स्टैंड से भागना चाहता है। आज की तजवीज़ से हमास को उम्मीद हो जाएगी कि आलमी दबाव में इज़राइल सीज फायर की बात मानने को मजबूर हो जाएगा। ऐसे में कैदियों की रिहाई अलग ही रह जाएगी। इसी बीच वॉशिंगटन की तरफ से इन इल्ज़ामों को खारिज किया गया है। अमेरिका ने कहा है कि हम रफा बॉर्डर पर चल रहे वॉर के ऑप्शन पर बात करना चाहते थे, लेकिन इज़राइल ने बात करने से इनकार कर दिया। इज़राइल का इस तरह से इनकार करना अफसोसनाक है। हमारी सोच में कोई तब्दीली नहीं आई है। रफा पर ज़मीनी हमला करना बेहद खतरनाक हो सकता है। आपको बता दें, गुज़िश्ता रोज़ यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में gaza जंग को लेकर फौरी सीज़फायर की तजवीज़ पास हो गई है। इस दौरान अमेरिका, जिससे इज़राइल ने वीटो की उम्मीद की थी, उसने वोटिंग से गुरेज किया और गैर हाजिर रहा। इस बार इज़राइल ने अमेरिका की बात ना मानने की भारी कीमत चुकाई है। पंद्रह रुकनी सिक्योरिटी काउंसिल gaza जंगबंदी के लिए एक तजवीज़ को पास करने की अपनी पिछली चार कोशिशों में नाकामयाब रह चुकी है, लेकिन इस बार उन्हें कामयाबी मिल ही गई। इज़राइल के खिलाफ unsc में पास हुई इस तजवीज़ से नेतन्याहू काफ़ी भड़के हुए हैं। हालात अभी भी बहुत नाजुक हैं, क्योंकि इजरायली पीएम के ऑफिस और उनके वॉर कैबिनेट की तरफ से ये रद्द-अमल सामने आया है कि इस तजवीज़ का इजरायली फ़ौज के लिए कोई मतलब नहीं है। इसी वजह से रफ़ा शहर और gaza के दूसरे हिस्सों में भी इज़राइल की तरफ से रात भर हवाई हमले जारी रहे। आपको बता दें कि अमेरिका इस बार बड़े दबाव में था। उस पर पूरे अरब ममालिक के साथ साथ चीन और रूस का भी दबाव था। अमेरिका को लगने लगा था कि कहीं चीन और रूस इस जंग में ना उतर जाएं। इससे पहले बरोज़ जुमा unsc में अमेरिका की तरफ से लाई गई सीज़फायर के ड्राफ्ट को रूस और चीन ने यह कहकर वीटो कर दिया था कि अमेरिका दुनिया को गुमराह कर रहा है और जंगबंदी नहीं चाहता।
अमेरिका ने कई बार नेतन्याहू से रफ़ा में कार्रवाई ना करने पर बात की, लेकिन नेतन्याहू नहीं माना और कहता रहा कि वो रफ़ा पर जल्द हमला करेगा। बस इतनी सी बात से बाइडेन घबरा रहा था कि कहीं इज़राइल ने रफ़ा पर कार्रवाई शुरू कर दी तो इल्ज़ाम अमेरिका पर ही आएगा। यही वजह है कि अमेरिका ने इस बार इज़राइल का साथ नहीं दिया और इज़राइल को अकेला छोड़ दिया। यूएन में अमेरिका की एम्बेसडर लिंडा थॉमस ग्रीनफील्ड ने कहा है कि जबकि ताज़ा तरीन तजवीज़ में अमेरिका की तरफ से दरख्वास्त की गई तरमीम शामिल थी, वॉशिंगटन हाँ में वोट नहीं कर सका क्योंकि वो हर बात से सहमत नहीं था। लिंडा ने आगे कहा, अगर हमास कैदियों को रिहा करने के लिए तैयार होता तो लगभग महीनों पहले ही जंगबंदी हो सकती थी। यहाँ एक अहम बात यह है कि रेजोल्यूशन को नाफिज करने की क्या टाइमलाइन होगी, यह अभी किसी को नहीं पता। इसे फ़ौरन नाफिज करना होगा क्योंकि रमज़ान के इख्तिताम में अभी बहुत कम वक्त बचा है, तकरीबन दो हफ्ते। इंसानी सूरत हाल और इसराइल की शदीद बमबारी की वजह से होने वाली इंसानी तबाही का जवाब देने के लिए ये काफ़ी वक्त नहीं है।
बीड जिले के मजल गांव की मरकजी मस्जिद की दीवार पर जय श्री राम के नारे लिखे जाने के बाद पूरे इलाके में तनाज़ा फैल गया। मामले को लेकर इलाके के मुसलमान सड़कों पर उतर आए और एहतजाज किया।
मुल्क के मस्जिदों और इदारों में हो रहे हमले रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं। एक ताज़ा वाकया महाराष्ट्र के बीड़ जिले में पेश आया, जहां एक मस्जिद की दीवारों पर जय श्री राम के नारे लिखे मिले। दीवारों पर नारे मिलने के बाद मकामी मुसलमानों ने मस्जिद और मकामी पुलिस चौकी के बाहर जमकर नारेबाजी की और मुजरिमों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की मांग की। बिगड़ते माहौल को देखते हुए पुलिस ने एफआईआर दर्ज कर मामले की तफ्तीश शुरू कर दी है। फिलहाल मुजरिम पुलिस की गिरफ्त से दूर हैं।
उत्तर प्रदेश के बिजनौर में हैरान करने वाला मामला पेश आया है। बिजनौर के पंजाबी कॉलोनी इलाके में होली खेल रहे कुछ शरारती नौजवानों ने एक मुस्लिम खानदान को जबरदस्ती न सिर्फ होली का रंग लगाया बल्कि ख्वातीन के साथ बदतमीजी भी की।
इस मामले का एक वीडियो सोशल मीडिया में वायरल हो गया, जिसके बाद पुलिस ने एफआईआर दर्ज कर दो नौजवान और तीन नाबालिगों को हिरासत में ले लिया। हादसे के बाद जमालपुर गांव के दिलशाद ने बताया कि वो अपनी मां और अहलिया के साथ बाइक से डॉक्टर के पास जा रहे थे, तभी कुछ लोगों ने उनका रास्ता रोका और न सिर्फ उनको रंग लगाया बल्कि उनके साथ गाली गलौज और बदतमीजी भी की। मामले का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद से ही लोग हादसे की खूब मजम्मत कर रहे हैं। कई लोग कड़ी कानूनी कार्रवाई के साथ-साथ पुलिस को ज़्यादा सख्ती बरतने के लिए कह रहे हैं।
इंतखाबी मौसम के दौरान केरल के वजीर आला पिनाराई विजयन ने एक बड़ा बयान दिया। उन्होंने एक रैली में दावा किया कि भारत माता की जय और जय हिंद के नारे सबसे पहले दो मुसलमानों ने लगाए थे। इसके अलावा उन्होंने पूछा कि क्या संघ परिवार उन्हें छोड़ने के लिए तैयार होगा। सीएम विजयन ने दावा किया कि संघ खानदान को इसकी जानकारी है कि भारत माता की जय नारे लगाने वाले पहले शख्स का नाम अजीमुल्ला खान था। वहीं आबिद हसन नाम के एक पुराने सफारतकार ने सबसे पहले जय हिंद का नारा लगाया था। उन्होंने तंजाने अंदाज करते हुए कहा कि ये नहीं पता कि संघ परिवार के लोग इस नारे का इस्तेमाल बंद करेंगे या नहीं, क्योंकि ये नारा एक मुसलमान ने लगाया था।
विजयन ने एक रैली को खिताब करते हुए कहा कि दूसरे लोगों के साथ साथ मुसलमानों ने भी मुल्क के तहरीक आज़ादी में अहम किरदार निभाया है। मरकज़ ने दावा किया है कि सी ए ए का मकसद पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान जैसे पड़ोसी मुल्कों से आए उन पनाह गुज़ीनों को शहरियत देना है जो मुल्क में पनाह चाहते हैं, लेकिन इसका असली मकसद बेघर muslim मुहाजिरीन की शहरियत को गैर कानूनी बनाना है। bjp की क़यादत वाली मरकजी हुकूमत को छोड़कर दुनिया के किसी भी मुल्क ने कभी भी मुहाजिरीन को मजहब की बुनियाद पर नहीं बांटा। सी ए ए कानून को लेकर US commission on international religious freedom ने फिक्र जाहिर की है। U S C I R F ने कहा है कि मजहब की बिना पर किसी को शहरियत देना गैर मुनासिब है।
यूएससीआरएफ के सदर स्टीफन श्रेफ ने अपने बयान में कहा है कि सीएए bharat में पड़ोसी मुल्कों से भाग रहे लोगों को शहरियत देने के लिए ख़ास इंतज़ाम करता है, लेकिन muslim बिरादरी को इससे बाहर रखना सही नहीं है। अपने बयान में श्रेक ने आगे कहा कि अगर कानून का मकसद सच में सताए गए मजहबी अक़लियतियों को सहारा देने का है तो इसमें बर्मा के रोहिंग्या muslim, पाकिस्तान के अहमदिया muslim और अफगानिस्तान के हज़ारों शिया को भी शामिल करना चाहिए। सीएए कानून नाफिज होने के बाद ही से लगातार गैर मुल्की इदारे और अंजुमन modi हुकूमत पर सवाल खड़े कर रहे हैं। इनका इल्ज़ाम है कि सियासी फ़ायदे के लिए muslim मुआशरे को जानबूझकर कानून से बाहर रखा गया है।
ए I am I am ने पीर को कहा कि पार्टी आने वाले लोकसभा इंतखाबात में गुजरात के भरूच और गांधीनगर हल्का इलाके से इंतखाब लड़ेगी। गांधीनगर सीट की नुमाइंदगी वजीर दाखिला अमित शाह करते हैं। ए I am I am की गुजरात इकाई के सदर और साबिक एम एल ए साबिर काबलीवाला ने कहा, हमारी मरकजी क़यादत ने भरूच और गांधीनगर लोकसभा सीट से पार्टी के उम्मीदवारों को मैदान में उतारने का फैसला किया है।
उम्मीदवारों के नामों का ऐलान जल्द किया जाएगा। भरूच और गांधीनगर दोनों इलाकों में muslim आबादी अच्छी खासी है। उन्होंने कहा कि इंतखाबी नतीजे चाहे जो भी हो, ये इलेक्शन ए I am आई कारकुनान को 2027 के विधानसभा इंतखाबात और 2026 में गांधीनगर निगम इंतखाबात के लिए तैयार करेगा। bjp ने भरूच लोकसभा सीट से मौजूदा एमपी मनसुख वसावा को फिर से उम्मीदवार बनाया है, जिनका मुकाबला आम आदमी पार्टी के चैतर वसावा से होगा। गुजरात की सभी 26 सीटों पर एक ही फेज में 7 मई को वोटिंग होगी। इससे एक दिन पहले ए I am I am ने ऐलान किया था कि वो महाराष्ट्र में मौजूद नागपुर और रामटेक लोकसभा सीटों से इंतखाब लड़ेगी। पार्टी के लीडर ने कहा था कि वो अपने उम्मीदवारों के सपोर्ट के लिए muslim और दलितों के वोट को गिन रहे हैं।
मुख्तार अंसारी की तबीयत बिगड़ने के बाद पुलिस ने उन्हें दुर्गावती मेडिकल कॉलेज में भर्ती कराया है। बीते दिनों अंसारी ने जेल के खाने में जहर देने का इल्जाम लगाया था। डॉक्टरों के मुताबिक अंसारी अभी आईसीयू में भर्ती है।
डॉक्टरों का कहना है कि अंसारी के पेट में इन्फेक्शन है, जिसकी वजह से उनकी तबीयत बिगड़ी है। डॉक्टरों की माने तो अंसारी की सर्जरी भी की जा सकती है। मुख्तार अंसारी की हिफाजत को लेकर उत्तर प्रदेश पुलिस पर सवाल उठते रहे हैं। दो दिन पहले ही लापरवाही बरतने के मामले में मुख्तार अंसारी की हिफाजत में तैनात एक जेलर और दो डिप्टी जेलर को सस्पेंड कर दिया गया था। मुख्तार अंसारी के भाई और समाजवादी पार्टी के एमपी अफजल अंसारी ने इसे साजिश बताया। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि मुख्तार अंसारी को मारने के लिए उनको जहरीला खाना दिया गया और बांदा जेल के अंदर मुख्तार को मारने के लिए लगातार कोशिशें हो रही हैं।
bjp ने ऐलान किया है कि वो आने वाले लोकसभा चुनावों में पंजाब में अकेले उतरेगी। शिरोमणि अकाली दल से गठबंधन को लेकर उसकी बात नहीं बनी है। इस बारे में पंजाब भाजपा सदर सुनील जाखड़ ने एक वीडियो संदेश के जरिए से जानकारी दी है। जाखड़ ने कहा कि ये फैसला सूबे में लोगों, पार्टी कारकुनान की राय की बुनियाद पर लिया गया है। पंजाब की तेरह लोकसभा सीटों के लिए एक जून को मतदान होगा। जराये की माने तो भाजपा और अकाली दल के बीच सीटों के बंटवारे को लेकर मतभेद था। इस वजह से दोनों दलों के बीच इतिहाद पर बात नहीं बन सकी। अकाली दल ने नौ सीटों पर चुनाव लड़ने का प्रस्ताव रखा था और बाकी चार सीटें भाजपा को देने की पेशकश की थी। हालाँकि भाजपा ने पीएम modi की व्यापक लोकप्रियता को दर्शाते हुए बड़ी हिस्सेदारी मांगी थी। एमएसपी पर कानून बनाने की मांग को लेकर किसान एक बार फिर एहतजाज कर रही हैं। इस पर सुनील जाखड़ ने कहा कि मरकजी हुकूमत ने जिन फसलों पर एमएसपी घोषित की है, वे सभी एमएसपी पर खरीदी जा रही हैं और पैसा कुछ ही हफ्तों में किसानों के खातों में पहुंच रहा है।
ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕ ਸਭਾ ਚੋਣ ਇਕੱਲੇ ਲੜਨ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਆਹ ਫੈਸਲਾ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਰਾਏ, ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵਰਕਰਸ ਦੀ ਰਾਏ, ਲੀਡਰ ਸਾਹਿਬਾਨ ਦੀ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਰਾਏ, ਉਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਭਵਿੱਖ, ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਜਵਾਨੀ, ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਕਿਸਾਨੀ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਪਾਰੀ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਨਅਤਕਾਰ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮਜ਼ਦੂਰ, ਸਾਡਾ ਪਿਛੜਿਆ ਵਰਗ, ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਬਿਹਤਰੀ ਵਾਸਤੇ, ਇੱਕ ਉਜਵਲ ਭਵਿੱਖ ਵਾਸਤੇ ਆਹ ਫੈਸਲਾ ਲਿਆ।
उत्तर प्रदेश की पीलीभीत सीट से मौजूदा एमपी वरुण गांधी का टिकट कट गया है। बता दें, bjp ने इसी इतवार को पार्टी उम्मीदवारों की पांचवी लिस्ट जारी की थी, जिसमें पार्टी ने तीन बार के एमपी वरुण गांधी का टिकट काट दिया। ताहम मेनका गांधी को सुल्तानपुर से फिर से टिकट दिया गया है, लेकिन पीलीभीत से वरुण का टिकट काटते हुए सूबे के वजीर जितिन प्रसाद को उम्मीदवार बनाया गया है। वहीं टिकट कटने के बाद से वरुण गांधी के bjp छोड़ने की अफवाहें तेज हो गई हैं और इन अफवाहों के बीच congress के सीनियर लीडर ने बड़ा बयान दिया है। आपको बता दें, congress एमपी अधीर रंजन चौधरी ने वरुण गांधी को पार्टी में शामिल होने का ऑफर दिया है। उन्होंने कहा कि वरुण गांधी को congress में शामिल हो जाना चाहिए, वो पढ़े लिखे हैं, वो एक साफ नीयत के नेता हैं।
आना तो चाहिए, आने से खुशी होंगे। बड़े और कद्दावर नेता है, बड़े शिक्षित आदमी है और उनकी छवि बड़ी स्पष्ट है, साफ सुथरा छवि है और गांधी परिवार के साथ उनका जुड़ाव है, इसीलिए उनको टिकट देने में इनकार किए आपकी bjp पार्टी। तो फिलहाल मुझे तो लगता है उनको आना चाहिए।
दिल्ली के वजीर आला अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी के बाद से दिल्ली की सियासत गर्मा गई है। एक तरफ जहां आम आदमी पार्टी इसे सियासी साजिश बताते हुए केजरीवाल की गिरफ्तारी के खिलाफ सड़कों पर उतर आई है, तो वहीं दूसरी ओर bjp भी सीएम केजरीवाल के इस्तीफे की मांग को लेकर एहतजाज कर रही है। क्या है पूरा मामला, देखिए हमारी एक खास रिपोर्ट।
दिल्ली के वजीर आला अरविंद केजरीवाल की शराब घोटाले के मामले में गिरफ्तारी के खिलाफ आम आदमी पार्टी ने मोर्चा खोल दिया है। आप अहलकारों ने आज पीएम के मकान का घेराव किया, जिसके चलते दिल्ली में हिफाजती इंतजाम मजबूत कर दिए गए हैं। ताहम दिल्ली पुलिस ने एहतजाज की इजाजत नहीं दी है, लेकिन इसके बावजूद आप अहलकार पीएम के मकान को घेरने के लिए आगे बढ़े, जिसके बाद पुलिस ने पंजाब हुकूमत के वजीर और आप लीडर हरजोत सिंह बैंस को पटेल चौक मेट्रो स्टेशन के बाहर से हिरासत में लिया। इतना ही नहीं, एहतजाज के मद्देनजर दिल्ली पुलिस ने पटेल चौक मेट्रो स्टेशन के बाहर दफा 144 लागू कर दी है। वहीं दूसरी तरफ दिल्ली के वजीर आला अरविंद केजरीवाल के इस्तीफे की मांग को लेकर bjp ने दिल्ली के आईटीओ पर जोरदार एहतजाज किया। दिल्ली bjp के सदर वीरेंद्र सचदेवा ने केजरीवाल को बेईमान बताया। अरविंद केजरीवाल के इस्तीफे की मांग को लेकर bjp के लोग एहतजाज करते हुए सेक्रेटेरिएट की ओर बढ़े, जिसकी तस्वीरें आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। दिल्ली के वजीर आला अरविंद केजरीवाल ने ईडी हिरासत से अपना दूसरा हुक्म जारी किया है। उन्होंने आज दिल्ली के वजीर सेहत सौरभ भारद्वाज को ये तय करने के लिए कहा कि अस्पतालों और मोहल्ला क्लिनिक में लोगों को मुफ्त दवाएं मिलती रहे और उनका मेडिकल टेस्ट भी आसानी से होता रहे। इस बारे में सौरभ भारद्वाज ने खुद इत्तला दी। उन्होंने कहा कि सीएम अरविंद केजरीवाल को लग रहा है कि उनके ईडी की हिरासत में होने की वजह से लोगों की परेशानी न बढ़ जाए। सौरभ भारद्वाज ने अपनी वजारत को लेकर वजीर आला से मिले हुक्म के बारे में इत्तला देते हुए कहा, अरविंद केजरीवाल चाहते हैं कि दिल्ली वालों को मुफ्त दवा और मुफ्त टेस्ट मिलता रहे। वो लगातार अस्पतालों का दौरा करने को कहते थे। पता नहीं अरविंद केजरीवाल किस मिट्टी के बने हैं कि उन्हें ईडी की हिरासत में होते हुए भी दिल्ली के लोगों की सेहत की फिक्र है। सीएम मोहल्ला क्लिनिक में दवाइयां नहीं होने से फिक्रमंद हैं। उन्होंने मुझे हुक्म दिया है कि मोहल्ला क्लिनिक में दवाइयां और टेस्ट मुफ्त मिलता रहे। उनका हुक्म मेरे लिए भगवान के हुक्म की तरह है। bjp ने वजीर आजम नरेंद्र modi के खिलाफ नामुनासिब तबसरे के लिए कर्नाटक के वजीर और congress लीडर शिवराज तंगदागी के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई है। congress लीडर ने ये तबसरा कोप्पल में एक इंतखाबी रैली के दौरान किया था।
शिवराज एस तंगादागी ने कहा था कि bjp अपने इंतखाबी मुहिम को लेकर आ रही है, उन्हें शर्म आना चाहिए। अब वे किस मुंह से वोट मांग रहे हैं? उन्होंने दो करोड़ नौकरियों का वादा किया था, क्या उन्होंने किसी को नौकरी दी? अगर नौजवान रोजगार मांगते हैं तो bjp उनसे पकौड़ा बेचने के लिए कहती है। bjp को शर्म आना चाहिए। फिर भी अगर तलबा modi modi करते हैं तो उन्हें थप्पड़ मारना चाहिए। congress वजीर के बयान पर रद्द अमल पेश करते हुए bjp लीडर अमित मालवीय ने कहा, जिन सियासी पार्टियों ने नौजवानों को निशाना बनाया वो बच नहीं पाए। congress के शिवराज तंगादागी, जो कर्नाटका हुकूमत में सकाफत वजीर हैं, पीएम modi के हक में नारे लगाने वाले तलबा को थप्पड़ मारने के लिए कहते हैं, सिर्फ इसलिए कि यंग india ने rahul gandhi को बार बार खारिज कर दिया, सिर्फ इसलिए कि यंग india ने rahul gandhi को बार बार खारिज कर दिया और चाहते हैं कि मुल्क की क़यादत पीएम modi करे, इसके लिए congress उन पर हमला करेगी। ये शर्मनाक है। पीएम modi यंग india में इन्वेस्ट कर रहे हैं और rahul gandhi की congress नौजवानों को तमाचा मारना चाहती है। जिसके बाद bjp ने लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन से जुड़े दफाओं के तहत शिवराज के खिलाफ इलेक्शन कमीशन में शिकायत दर्ज कराई और उन पर नौजवान वोटरों को डराने का इल्ज़ाम लगाया।
लोकसभा इलेक्शन के लिए congress ने अपने कैंडिडेट्स की छठी लिस्ट जारी कर दी है। इस लिस्ट में छह नामों का ऐलान किया गया है। पार्टी ने अब तक 190 कैंडिडेट्स के नामों का ऐलान कर दिया है। इस लिस्ट में congress ने राजस्थान के लिए चार और तमिलनाडु के लिए एक कैंडिडेट का ऐलान किया है।
congress की इस लिस्ट में भीलवाड़ा से डॉक्टर दामोदर गुज्जर, कोटा से प्रहलाद गुंजल, अजमेर से रामचंद्र चौधरी और राजसमंद से सुदर्शन रावत को इंतखाबी मैदान में उतारा गया है। congress ने 24 मार्च को तीन उम्मीदवारों की पांचवीं लिस्ट जारी की थी। वहीं congress ने पांचवीं लिस्ट में राजस्थान के प्रतिभा सुरेश धानोरकर को महाराष्ट्र के चंद्रपुर और मुरारी लाल मीणा को राजस्थान के दौसा लोकसभा सीट से मैदान में उतारा है। वहीं congress ने बीते दिन 23 मार्च को चौथी लिस्ट में छियालीस नामों का ऐलान किया था। एमपी के साबिक सीएम दिग्विजय सिंह रायगढ़ से मैदान में है। उत्तर प्रदेश congress के सदर अजय राय वाराणसी से पीएम modi के खिलाफ चुनावी मैदान में होंगे।
अपने बेबाक अंदाज के चलते अक्सर सुर्खियों में रहने वाली बॉलीवुड अदाकारा कंगना रनावत एक बार फिर चर्चा में आ गई हैं। एक तरफ कंगना को bjp ने हिमाचल प्रदेश के मंडी से टिकट दिया है, तो वहीं दूसरी तरफ congress लीडर सुप्रिया श्रीनेत के फेसबुक और इंस्टाग्राम अकाउंट पर कंगना की एक गैर मुनासिब पोस्ट शेयर की गई, जिसके बाद तनाज़ा खड़ा हो गया। सुप्रिया के बाद न सिर्फ कंगना बल्कि bjp के कई नेताओं ने भी इसकी मजम्मत करते हुए congress लीडर पर निशाना साधा। हमें अपनी बेटियों को तासुबात की जंजीरों से मुक्त करना चाहिए। हमें उनके बॉडी पार्ट्स को लेकर तजस्सुस से ऊपर उठना चाहिए और सबसे बढ़कर हमें जिंदगी या हालातों को चुनौती देने वाली सेक्स वर्कर्स को किसी किस्म के बदसलूकी या बेइज्जती के तौर पर इस्तेमाल करने से बचना चाहिए। हर ख्वातीन उसकी इज्जत की हकदार है। वहीं खुद को चौतरफा घिरता देख सुप्रिया श्रीनेत को न सिर्फ सफाई देनी पड़ी बल्कि पोस्ट भी डिलीट करना पड़ा। उन्होंने दावा किया कि उनका एक्स हैंडल हैक हो गया था और तब कुछ देर के लिए उसका एक्सेस किसी और को मिल गया था। सुप्रिया ने अपने एक्स अकाउंट पर ट्वीट करते हुए लिखा, मेरे फेसबुक और इंस्टा के अकाउंट पर कई लोगों का एक्सेस है। इसमें से किसी शख्स ने आज एक बेहद नागवार पोस्ट किया था। मुझे जैसे ही इसकी मालूमात हुई मैंने वो पोस्ट हटा दिया। जो भी मुझे जानते हैं वो ये अच्छी तरह से जानते हैं कि मैं किसी भी ख्वातीन के लिए ज़ाती तौर पर भोंडी बात नहीं करती हूँ। इसी के साथ सुप्रिया ने वीडियो शेयर करते हुए बयान भी जारी किया। क्या कुछ कहा उन्होंने, आइए आपको सुनवाते हैं।
मेरे फेसबुक और इंस्टाग्राम अकाउंट का एक्सेस कई लोगों के पास है। उसमें से किसी एक व्यक्ति ने आज एक बेहद घृणित और आपत्तिजनक पोस्ट की। मुझे जैसे ही पता चला मैंने सर्वप्रथम उस पोस्ट को डिलीट किया, क्योंकि जो कोई भी मुझे जानता है वो अच्छी तरह से जानता है कि मैं कभी भी किसी भी महिला के खिलाफ व्यक्तिगत भद्दी और भोंदी टिप्पणी कर ही नहीं सकती हूं। मैं इसकी घोर विरोधी हूं। फिर मैंने जानना चाहा कि आखिर ये कैसे हुआ। तब पता चला कि ट्विटर पर मेरा नाम का दुरुपयोग करके एक पैरोडी अकाउंट चलाया जा रहा है, सुप्रिया पैरोडी के नाम से। वहीं पर यह ऑब्जेक्शनेबल पोस्ट हुआ और वहीं से किसी ने कॉपी पेस्ट करके मेरे फेसबुक और इंस्टा पे डाला।
नाज़रीन, मुल्क की बात में आज के लिए बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत, आदाब।